Hello friends, this is Akanchha Singh, welcome you on YouTube channel WaytoJRF। आज हम डिस्कस करेंगे TGT PGT GIC का प्रैक्टिस सेट नंबर 4। तो ये प्रैक्टिस सेट नंबर 4 है, इसके पहले 3 सेट आ चुके हैं, वो आप ज़रूर देखिएगा। एंड अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक दिया है, वहाँ से आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आपको सारे पीडीएफ वहीं पे मिल जाएंगे। और ये जो आज सेट हम डिस्कस करने वाले हैं, इसमें जो TGT का पेपर हुआ था 2019 वाला, उसके क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, और उसके जो आंसर हैं वो जो आयोग से जो आंसर की आई थी उसके अकॉर्डिंग इसके सारे आंसर्स हैं। सो स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर आपको ये भी साथ में काउंट करना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, एंड अपना स्कोर आप कमेंट, कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर आप ज़रूर बताइएगा। तो क्वेश्चन पहला क्या है, education of a child is an example for. जो एजुकेशन है चाइल्ड का, अगर एजुकेशन का जो हम जो भी अगर फैमिली है वो बच्चे के एजुकेशन के लिए डिसीज़न ले रहा है तो कैसा डिसीज़न है। तो ये जो चाइल्ड के लिए जो एजुकेशन का जो पूरा डिसीज़न है उसको ग्रुप डिस्कस, ग्रुप, ग्रुप डिसीज़न या फिर कॉन्सिक्वेंसेस डिसीज़न बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, work simplification may be defined as the conscious seeking of the simplest, easiest and quickest method of doing work. यहाँ पे कहा गया है कि वर्क सिंप्लीफिकेशन, तो वर्क सिंप्लीफिकेशन का मीन्स क्या है कि जो भी काम हम कर रहे हैं उसको आसान तरीके से जल्दी से जल्दी कोई ऐसा मेथड यूज़ करें जिससे वर्क जो है, जो भी हमारा काम है वो आसान तरीके से कम एनर्जी कम टाइम में जल्दी से हो जाए। और उसकी जो मेन बात जो याद रखनी है वो है कि उसकी क्वालिटी जो हमारी वर्क की है वो भी ख़राब नहीं होनी चाहिए, कि जल्दी के चक्कर में कुछ भी ऐसा काम करके रख दिया मीन्स उसकी क्वालिटी ख़राब नहीं होनी चाहिए। तो ये किसने कहा है कि वर्क सिंप्लीफिकेशन जो है वो डिफाइन किया जाता है as a conscious seeking simplest, easiest and quickest method of doing work. तो ये कहा है Nickell and Dorsey. Nickell and Dorsey ने कहा है कि काम को बहुत सिंपल तरीके से, आसान तरीके से और जल्दी करना ये वर्क सिंप्लीफिकेशन है। और इसमें ये भी ध्यान रखना है कि जो वर्क है उसकी क्वालिटी ख़राब ना हो, मतलब उसकी गुणवत्ता जो है वो ख़राब ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, taking three major body weights in alignment this principle applies to. जैसे अगर हम बैठे हैं तो हमारा जो टंग, ट्रंक एरिया है, उसके बाद हमारा जो लिम्ब एरिया है और हेड रीजन है, ये तीन कोई भी बॉडी के तीन मेजर पार्ट ले रहे हैं हम, अगर हम काम कर रहे हैं तो उन तीनों मेजर पार्ट को अगर हम एक सीधी लाइन में रखते हैं तो इसमें कौन सा प्रिंसिपल अप्लाई होगा, क्योंकि जब तीनों हमारे बॉडी पार्ट एक अलाइनमेंट में होंगे तब हमें जो भी हम काम कर रहे हैं उसके लिए फोर्स भी कम लगाना पड़ेगा, हमारे जो मसल्स हैं उनमें स्ट्रेन भी या मीन्स मसल्स में पेन भी कम होगा। तो ये कौन सा प्रिंसिपल है? तो ये अगर हम यहाँ पे देखो सिंपल सी बात है, जो बॉडी वेट्स हैं ये चेंज हो रहे हैं, तो सिंपल सी हम बात है क्या चेंज क्या कर रहे हैं, हमारा बॉडी का पोजीशन चेंज हो रहा है, तो ये हो जाएगा चेंज इन बॉडी पोजीशन। जो ये मंडल्स के क्लासेस ऑफ चेंज थे उसी में जो पहला क्लास ऑफ चेंज था कि change in body and हैंड पोजीशन, तो ये सेम यही है, यहाँ पे बॉडी पोजीशन चेंज कर रहे हैं, तो उसी के, उसी को डिस्कस किया है कि जब हम बॉडी को एक अलाइनमेंट में रखेंगे, एक सीधी रेखा में रखेंगे, या हम अपनी बॉडी के जो हमारे जो ऑर्गन्स हैं या जो हम काम करने, काम करते समय जो भी हमारे हाथ या पैर यूज़ हो रहे हैं उनको एक प्रॉपरली अलाइन तरीके में रख के काम करना, तो ये क्या होगा, change in body position. Next question आता है गार्डनर्स सर्विस इज वेजेस। जो हमारे यहाँ जैसे माली है जो काम करते हैं उनकी सर्विस क्या है, वेजेज है, मीन्स जब वो काम करेंगे तब उनको पैसा मिलेगा। वेयर बैंक मैनेजर सर्विसेज, जो बैंक का मैनेजर है वो भी तो काम कर रहा है, तो उसकी सर्विस क्या है। देखो यहाँ पे जो गार्डनर है, जो माली है, वो भी काम कर रहा है, पर उसकी जो सैलरी है, जो भी उसको पैसे मिल रहे हैं वो वेजेज के फॉर्म में मिल रहे हैं। बट यहाँ पे अगर हम बात करें मैनेजर की सर्विस की, मैनेजर भी काम कर रहा है तो उसको क्या मिलता है, उसको मिलती है सैलरी। बोनस किसको मिलते हैं, जब बोनस कोई फेस्टिवल होता है या कुछ होता है तो जो गवर्नमेंट वर्कर हैं या कोई भी कंपनी में काम कर रहे हैं उनको बोनस मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है important need may be overlooked in plan. जब हम कोई प्लान करते हैं तो कुछ ज़रूरी चीज़ें होती हैं जो हम भूल जाते हैं या उन पर हम बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो ये कौन सा टाइप का प्लान है जहाँ पे जो इम्पोर्टेंट नीड्स हैं वो मतलब अनदेखी हो जाती हैं, हम बहुत ज़्यादा उन पर फोकस नहीं कर पाते हैं। तो जब हम मेंटल प्लान बनाते हैं वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट नीड्स हैं वो थोड़ी बहुत जो है ओवरलुक हो जाती हैं, उन पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते। क्योंकि जब हम रिटन फॉर्म में प्लान बनाएंगे या फिर कोई सेमी रिटन प्लान बनाएंगे तो सिंपल सी बात है, जब हम लिखते हैं तब चीज़ें हमें ज़्यादा फोकस होती हैं, हम उन पर ज़्यादा ध्यान रख पाते हैं। और वही जब हम मेंटल प्लान बनाते हैं तो हमें जो कुछ चीज़ें हैं, चलो कहीं स्किप हो गई माइंड से, कभी अपना खुद सेल्फ देखो, जैसे हम मॉर्निंग में कुछ हम प्लान करते हैं कि हाँ आज पूरे दिन में ये करना है, हमने मेंटली प्लान किया, एक इमेज बनाई कि हाँ या ये करना है, तो शाम तक हो सकता है कि एक आधी चीज़ उसमें से स्किप हो जाए, बट वही चीज़ें जब हम राइट आउट लिख के रख लेते हैं एक जगह पे कि हमको ये ये काम करना है, तब वो चीज़ें प्रॉपरली ढंग से होती हैं, वहाँ पे कोई भी चीज़ स्किप होने का चांस नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है men's shelter to be much more than protection against external environment according to. Means यहाँ पे कहा गया है कि जो ह्यूमन बीइंग है जो जहाँ पे रह रहे हैं उनकी जो, उनका जो घर है या जो शेल्टर है वहाँ पे बाहर से जो प्राइवेसी होनी ही चाहिए, बाहर से प्रोटेक्शन होनी भी चाहिए, इसके बाद भी बहुत कुछ है जो उनको एक्सटर्नल जो फैक्टर्स हैं वहाँ, वहाँ से मतलब प्रोटेक्शन चाहिए। ये किसने कहा है? ये कहा है बेयर ने कहा है ये कि जो ह्यूमंस, जो ह्यूमन बीइंग है जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ पे उनको रहने के अलावा उनको बाहरी इन्वायरमेंट से भी प्रोटेक्शन चाहिए, तो ये कहा है बेयर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है bulb is used in table lamp.
जो बल्ब टेबल लैंप में यूज़ किए जाते हैं वो कैसे बल्ब होते हैं? तो जो टेबल लैंप पे जो बल्ब यूज़ किए जाते थे वो थे इनकैंडेसेंट लाइट। मीन्स जो देखा होगा पहले जो बल्ब जलते थे येलो येलो लाइट वाले, जो जिनमें पीली रोशनी निकलती थी, वो वाले जो बल्ब होते हैं जब वो जितना ज़्यादा हीट करेंगे उनमें उतनी ज़्यादा तेज़ लाइट होती है, तो ये होते थे इनकैन इनकैंडेसेंट बल्ब, ठीक है। और इस टाइम जो हम लोग यूज़ करते हैं घर में, देखो अभी सब वो येलो वाले बल्ब तो कहीं मिलते ही नहीं हैं जल्दी, अभी यूज़ हो रहा है फ्लोरोसेंट लाइट। ये जो फ्लोरोसेंट बल्ब है इनको सिंपली जो एलईडी वाले जो बल्ब हैं, जो घर में आजकल एलईडी वाले बल्ब यूज़ हो रहे हैं, इनको हम बोलते हैं फ्लोरोसेंट बल्ब। और ये जो इनकैंडेसेंट वाले थे, ये जो येलो वाले बल्ब जो पहले यूज हुआ करते थे, इनको बोलते हैं इनकैंडेसेंट बल्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, indicates the name of the colour. कौन है जो कलर के नेम को इंडिकेट करता है? तो वो है ह्यू। ह्यू जो है ये पूरे कलर के एक पूरा, जैसे हमने बोला रेड, ठीक है, तो अब रेड में इसके टिंट्स भी होंगे, शेड्स भी होंगे, तो इनको ना यूज़ करके हम यहाँ पे एक रेड जो एक नाम है, ये पूरा नाम जो है वो ह्यू, जो ह्यू है ये पूरे कलर का एक नाम को इंडिकेट करता है कि हाँ ह्यू, ह्यू में रेड और उसके लाइट टिंट शेड सब आ जाएंगे। मीन्स रेड से रिलेटेड पूरी रेड की फैमिली को इंडिकेट करता है ह्यू। यहाँ पे वैल्यू की बात करते हैं, वैल्यू में टिंट्स और shade means lightness and darkness आती है, इंटेंसिटी मीन्स क्रोमा, जहाँ पे ब्राइटनेस और डलनेस होती है। इसके, इससे दो, इसके रिलेटेड दो वीडियोस हैं जिसमें हमने एक में अच्छे से पूरे प्रिंसिपल्स एंड एलिमेंट्स डिस्कस किया है, एक में अलग से पूरी कलर थ्योरीज डिस्कस की है, तो उसका वीडियो आप जरूर देखिएगा, क्योंकि अभी लास्ट वाले वीडियो, अ, टेलीग्राम पे कुछ चैनल, कुछ क्वेश्चंस पोस्ट हुए थे, उसमें एक क्वेश्चन था कि कलर स्कीम के बारे में बताना था, तो कई सारे लोग वहाँ पे पूछ रहे थे कि इसका explanation, explanation. तो सिंपल सा आप Youtube चैनल पे देखिए, कलर स्कीम की पूरी एक वीडियो है, बहुत इजी तरीके में उसमें हमने डिस्कस किया है सारे कलर स्कीम्स को, तो वहाँ से आप उसको ज़रूर देखिएगा, उससे आपके सारे जो भी डाउट्स हैं इजीली वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the purpose of flower arrangement is to add cheer, life and beauty to the surroundings, who said this. Means ये किसने कहा है कि जो फूल का जो अरेंजमेंट होता है, जो घरों में हम फूल फ्लावर अरेंजमेंट करते हैं या फ्लावर डेकोरेशन करते हैं, उससे जो हैप्पीनेस आती है आसपास जो है वो अ-, जब फ्लावर अरेंजमेंट हो जाता है तो वो जगह अच्छी दिखने लगती है, खुशी रहती है। तो ये किसने कहा है? तो ये कहा है ए एच रट ने कहा है कि जो फ्लावर अरेंजमेंट है उससे जो है हैप्पीनेस ब्यूटी ऐड होती है, हैप्पीनेस मतलब एक लाइफ लगता है कि हाँ यहाँ पे बहुत अच्छी जगह है, वहाँ पे हैप्पीनेस हैप्पीनेस पॉजिटिव वाइब्स रहती हैं। तो ये कहा है ए एच रट ने कहा है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, menu for the buffet should be such that guest can eat it. जो बफेट है, बफेट में मेन्यू कैसा होना चाहिए जिसको गेस्ट जो है वो सिंपली साधारण होना चाहिए, जिसको गेस्ट जो है आराम से उसको खा सकें। और बफेट की हम बात करते हैं तो एक होता है फिंगर बफेट, एक होता है फोर्क बफेट, एक होता है प्लेटेड। तो मीन्स फिंगर में जहाँ पे कुछ उंगलियाँ यूज़ करके हम खा ले रहे हैं, फोर्क मीन्स यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें जो सिर्फ जो कांटे वाले फोर्क होते हैं सिर्फ उनको यूज़ कर रहे हैं। फुल बफेट में जहाँ पे पूरा हाथ आराम से पूरा जो फूड होता है, जो पूरे फूड को हम बोलते हैं फुल बफेट। तो बफेट के टाइप होते हैं तीन प्रकार के। और यहाँ पे बात की है कि बफेट कैसा होना चाहिए। अब बफेट है तो ऐसा होना चाहिए कि गेस्ट, गेस्ट जो है उसको इजी सिंपली आराम से उसको खा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, from the eighth week onward till birth embryo is known as. देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन तो यहाँ से आ रहा है कि आठ वीक के बाद से टिल बर्थ तक का जो पीरियड है उसको क्या कहते हैं, तो उस, उसको कहते हैं फोइटस। ठीक है, अब आपको बताना है जो पहला पीरियड होता है ओवम, तो इसका टाइम पीरियड क्या है। और आप थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे तो उसका आंसर आपको क्वेश्चन में ही मिल जाएगा। ओवम के बाद आता है एम्ब्रियो। ठीक है, तो एम्ब्रियो तो यहाँ पे दिया हुआ है कि एट वीक से, देखो यहाँ पे एट वीक से बर्थ तक दिया हुआ है, ये जो टाइम होता है फीटस होता है। तो एट वीक के जो पहले का टाइम है वो क्या होगा, वो एम्ब्रियो का टाइम होगा। तो आपको बताना ये है कि ओवम का टाइम क्या है, ओवम कितने से कितने टाइम पीरियड को ओवम कहते हैं। जब ओवम का टाइम पीरियड आपको पता हो जाएगा, फीटस का टाइम पीरियड आपको यहाँ से पता चल रहा है, तो एम्ब्रियो का टाइम पीरियड आपको ईजिली ऐसे ही पता चल जाएगा कि एम्ब्रियो का टाइम पीरियड क्या है। तो आठ हफ्तों से जो प्रेगनेंसी है उसके आठ हफ्ते से लेके बर्थ तक के टाइम को कहते हैं फोइटस का टाइम, और उसके आठ हफ्ते से पहले का जो पीरियड होता है उसको कहते हैं एम्ब्रियो, और उसके पहले का जो टाइम होता है उसको कहते हैं ओवम। तो ओवम का जो टाइम पीरियड होता है वो आपको बताना है। ये डिम्ब वाला जो टाइम पीरियड होता है, डिम्ब वाली अवस्था, उसका टाइम पीरियड आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the study of food at work in the body is defined as. जो हम फूड ले रहे हैं, ठीक है, वो हमारे बॉडी में जा रहा है, उसके बाद उसमें क्या-क्या रिएक्शंस हो रहे हैं, क्या-क्या ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, क्या चेंजेस हो रहे हैं, इसकी स्टडी को क्या कहते हैं, इसकी स्टडी को कहते हैं न्यूट्रिशन। क्योंकि फूड जो है हमारी बॉडी में जाके बॉडी को पोषण दे रहा है ना, तो वो उसका स्टडी क्या हो जाएगी, न्यूट्रिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ह्यूमन मिल्क जो है वो कंटेन करता है कितने ग्राम ऑफ प्रोटीन। अगर हम बात करें जो ह्यूमन मिल्क है वो कंटेन करता है 1.2 ग्राम ऑफ Protein in 100 M L. Next question आता है, इरेगुलर बाउल इवैक्यूएशन और the absence of evacuation is term as. देखो बाउल का जो इवैक्यूएशन है वो इरेगुलर हो रहा है या कभी हो रहा है कभी नहीं हो रहा है, तो ये जो इरेगुलर इवैक्यूएशन है बाउल का, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कॉन्स्टिपेशन। ठीक है, डायरिया डिसेंट्री में loose motions with mucus, diarrhoea में simply water watery watery mucus, तो इसको बोलते हैं डायरिया। जहाँ पे इवैक्यूएशन नहीं होता है या एब्सेंस इवैक्यूएशन, इरेगुलर इवैक्यूएशन हो रहा है तो उसको बोलते हैं कॉन्स्टिपेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the reaction of tissue to a specific substance is known as. देखो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि टिश्यू का कोई स्पेसिफिक रिएक्शन किसी सब्सटेंस को लेकर, टिश्यू किससे बना होता है? प्रोटीन से, एमिनो एसिड से। तो जो टिश्यू है वो रिएक्शन किस पे करेगा? तो सिंपल सी बात है वो रिएक्शन भी प्रोटीन पे ही करेगा। तो टिश्यू जो है किसी एक स्पेसिफिक सब्सटेंस से रिएक्शन कर रहा है उस पर, तो क्या होता है वो हम, हम बोलते हैं कि हमारी बॉडी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रही है। बॉडी किससे बनी है? प्रोटीन से मोस्टली। तो ये हो गया एलर्जी। तो अब यहाँ पे अगर पूछ लिया कि जो एलर्जिक सब्सटेंस होते हैं उनका नेचर क्या होता है, तो उनका नेचर होता है मोस्टली प्रोटीन, क्योंकि टिश्यू जो है प्रोटीन से बने हैं, वो किसी एक स्पेसिफिक सब्सटेंस पे रिएक्ट कर रहे हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो हमारी बॉडी में हो रहा है एलर्जी के रूप में। और वो एलर्जी भी एलर्जन सब्सटेंस अगर पूछ लेते हैं कि एलर्जन सब्सटेंस किससे बने होते हैं, तो वो भी प्रोटीन से बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, develop the physical, emotional and intellectual faculties of child. इनमें से क्या है जो चाइल्ड की फिजिकल, इमोशनल, इंटेलेक्चुअल सभी सारे जो डेवलपमेंट्स हैं उनको इम्प्रूव करता है? तो ऑप्शन है eating, playing, screaming, taking supplements. तो नहीं, जो प्लेइंग है, प्लेइंग के थ्रू बच्चा जो है जहाँ पे भी वो उसका एनवायरनमेंट है वहाँ पे अकेले खेल रहा है या फिर पैरेलल में खेल रहा है या फिर कोऑपरेटिव प्ले खेल रहा है, तो ये सब चीज़ें क्या है, वहाँ से बच्चे रूल्स सीखते हैं कि रूल्स एंड रेगुलेशन, थोड़ा सा डिसिप्लिन, फिजिकली स्ट्रांग होते हैं। तो यहाँ से फिजिकल, इमोशनल, इंटेलेक्चुअल सारे डेवलपमेंट हैं जो वो प्ले के अकॉर्डिंग अगर कोई बच्चा खेल रहा है तो खेलने से उसमें फिजिकल, इमोशनल, इंटेलेक्चुअल सारे डेवलपमेंट इजीली टेक प्लेस करते हैं, मतलब आसानी से सारे डेवलपमेंट्स होते हैं उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the Kashmir embroidery is known as. जो कश्मीर की जो एम्ब्रॉयडरी है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं कसीदा। कश्मीर की जो एम्ब्रॉयडरी है उसको कहते हैं कसीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the social behaviour is initiated at the time of birth. ये ट्रू है, फॉल्स है, कैसा है? देखो टाइम ऑफ बर्थ पे बच्चा किसी को नहीं पहचानता है, वो थ्री टू फोर मंथ में उसकी सोशल स्माइल स्टार्ट होती है और तब वो जाके अपने जो उसके आसपास रहने वाले लोग हैं, लाइक पेरेंट्स हैं, उसकी मदर है, उनको पहचानता है। तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया है कि टाइम ऑफ बर्थ से ही उसमें सोशल बिहेवियर स्टार्ट हो जाता है, तो नहीं, बर्थ के टाइम से उसमें सोशल बिहेवियर स्टार्ट नहीं होता है। तो ये ऑप्शन जो है, ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, jealousy is an emotion. Jealousy जो है ये कैसा इमोशन है? जेलसी मीन्स ईर्ष्या, किसी को देख के जलना या ईर्ष्या होना, ये कैसा इमोशन है? ये मेनली जो थ्री ईयर तक का बच्चा होता है इनमें पाए जाते हैं। तो कभी देखा होगा आपने कि कोई अगर थ्री टू फोर ईयर का बच्चा है, उसके बाद उसका कोई सिबलिंग आ जाता है तो उसको अपनी सिबलिंग से थोड़ी सी जेलसी होती है स्टार्टिंग में। तो ये जो इमोशन है ये निगेटिव इमोशन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, one of the cause of food borne diseases. Food borne diseases का एक कॉज क्या है? तो यहाँ पे फूड बॉर्न डिजीज़ का कॉज पूछा है, तो ये होता है माइक्रोबियल कंटामिनेशन। देखो यहाँ पे दिया है डिसेंट्री, इंक्यूबेशन एंड इन्फ्लेमेशन। ये फूड बॉर्न होने के, जो फूड बॉर्न डिजीज़ है, डिजीज़ हो जाने के बाद जो इफेक्ट होता है उसमें आ सकता है डिसेंट्री। इंक्यूबेशन मीन्स जो डिजीज़ को पूरा अकर होने में, जो डिजीज़ हमारी बॉडी में पूरा फैलने में कितना टाइम ले रहा है उसको बोलते हैं इंक्यूबेशन। तो ये तो सब डिजीज़ होने के बाद के टर्म्स हैं, और डिजीज़ होने का जो फूड में जो डिजीज़ हो रही है उसके होने का कारण क्या है? तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रोबियल कंटामिनेशन, जो सूक्ष्म जीव आके फूड को इन्फेक्ट कर देते हैं, तो वहाँ से आता है फूड बॉर्न डिजीज़। और फूड बॉर्न डिजीज़ होने के बाद में डिसेंट्री, इंक्यूबेशन ये सब टर्म आते हैं। एंड आपको बताना ये है कि जो ओवम का जो टाइम पीरियड है वो कितना टाइम पीरियड होता है, कितने टाइम पीरियड को फर्टिलाइजेशन के बाद के कितने टाइम पीरियड को ओवम कहते हैं। तो इसका आंसर जो है आपको कमेंट सेक्शन में देना है, और साथ में बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। एंड वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, एंड जिससे उन, उनको भी अपनी सारी प्रिपरेशन में हेल्प मिल सके। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, good luck, bye bye.